आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भृत्यक विज्यान, और जी विज्यान के डाउट्स कख करो सपाय बस प्रशन की फोडो खीचो एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत वीडियो सिलीशन पाओ अभी राउनलोड करें दोस्तों सवाल हमारा दिया हुआ कि इस तीर विद्धुत की में गौस का नियम लिखिये तथा एक समरूप आवेसित अचालक गोले यानि नान कंडिंग्टिक स्फेर के लिए विद्धुत्षेत की तीपता हमें ग्याद करने ठीक है एक गोला हमारा समरूप एक रूप से समा आवेसित है तो सबसे पहले हम लोह गौस का नियम देखते हैं गहुंस का नियम अब रिखाते हैं की कि परिभास हमारी होती है कि किसी बंद प्रिष्ट रहा कि अगर बंद वाले चेप्टर में भी हम गौस का नियम होता है इसलिए यहां पे लिखा गया है कि इस तिर बिदुद की वाला नियम लिखिए इसको ठीक है तो इससे गुजरने वाला इसका मान होता है 8.85 गुड़े 10 की घात माइनस 12 कूलाम स्कॉयर पर नियूटन मीटर स्कॉयर ठीक है निरवात की विद्दु सीलता इसको बोलते है निरवात की विद्दु सीलता ठीक और इसको अगर हम लोग समाकलन के रूप में लिखें तो यह हमारा सूतर जो होता है यह स समाकलन के रूप में इस प्रकार लिखा जाता है क्लोज इसका इंट्रिकेशन इंटू डिये बराबर की इंटू एप्सलान जीरो ठीक है इसके बाद हमसे कह रहा है कि अब हमें एक समान रूप से आवेसित अचालक गोले के लिए बिद्दु छेट की तीबता निकालनी है तो मैंने मान लिए हमारा कोई अचालक गोला है यह जिसकी तिर्ज हमारी capital R है ठीक है तो इससे R दूरी पर जो की R हमारा बड़ा है capital R से मतलब बाहि बिंदु पर हमारा अगर निकाले हम अलग अलग बिंदु निकालते हैं एक बार बाहि बिंदु पर एक बार प्रिष्ट की तिपता क्या आएगी तो बाहि बिंदु पर मैंने एक बिंदु मान लिया कोई बिंदु पी है इसको वो कोकेंद्र मांग कर हमने एक गोला बना लिया जो कि हमारा क्या कहलाता है गोशियन प्रिष्ट कहलाता है ठीक है इस पर आवेश मैंने मान लिया Q है ठीक है तो Q जो पर जो हमारा विद्द्थ्चहतकि प्रता होगी is the बाहर की जो प्रता होगी तृइप और India तशी पार्ट के लिए हमारा जो है Oui तृच का होगा वहिने अभी बताया था ऑन या होता है थोगा है बढू बद्ध्था क याण से यह हो जायागा फोफ ये- eda cos 0 क्योंकि दोनों के बीच में cos हमारा शुन्य है एंगल इसलिए हो जाएगा e into da ठीक है तो यहां से flux उससे उससे गुजरने वाला flux phi e क्या हो जाएगा integration of e into da ठीक है तो e into da आजाएगा यहां से आपका यह हो जाएगा e into integration of da ठीक है क्योंकि e जो हमारा क्या होगा इस प्रिष्ट के हर बिंदू पर इसकी क्या होगी बिद्धु 6 की थे अ समान होगी ठीक है इसलिए नियत है बाहर ले लिए अब d a क्या है गोले का 6 रफल है प्रिष्ट 6 रफल हीं क्या होता है 4Pi r 2 स्क्राइग यहां into 4 pi r square ठीक है यहां से समीकाड अगर इसको एक लिख दूँ ठीक है और यह बराबर किसके होगा यही बराबर गौस के नियम से हमारा अभी हमने पढ़ा q बराबर q बटा epsilon 0 होता है यह आपका गौस का नियम हो गया तो गौस के नियम से अगर यह दोनों बराबर है तो क्या बराबर यहां से आप इसको हल करेंगे तो मिलेगा एक बटा 4 pi epsilon 0 into q बटा r square ठीक है यह सुत्र हमारा प्राप्त होगा जब r जो है क्या है बड़ा है capital r से ठीक है लेकिन हमको इस प्रकार से हमें नहीं लिखना है इसको इस प्रकार से नहीं लिखें क्योंकि हमें दिया ठीक कोई आवेश नहीं है तो इसमें क्या होगा आवेश उसमें संपूर आयतन में एक समान रूप से बितरित होगा वो में दिया भी है इसमें समान एक रूप से हमारा होता है हमारा आवेश आयतन घनत जो होता है रू रू से दिभाय करते हैं इसे बोलते हैं आवेश का आ आयतन घनत ठीक है यह बराबर क्या होता है क्यू बटा आयतन उसका ठीक है तो यहां से क्यू बराबर क्या हो जाएगा आपका यह हो जाएगा रो into item गोले का item क्या होता है यह होता है 4 बटा 3 pi r के घाते 3 into row तो यहां से q की जगा यह value हम लोग put करेंगे तो इसलिए हमारा e command यह ना के बदल किया जाएगा क्या हैगा देखिए यहां से e बराबर आपका हो जाएगा 1 बटा 4 pi epsilon 0 यह पहले से था अब q की जगा हमने लग दिया 4 बटा 3 pi r के घाते 3 row बटे r का square यह था हमारा ठीक यह हमारा आया था यहां पर दो से हमने यह लिख दिया अब देखिए 4 pi से तो 4 pi गड़ गया उपर क्या बचा है यहां पर यहां पर देखिए r cube बचा यहां पर रो और यहां पर 3 epsilon 0 into r square बच गया ठीक है तो e कमान यहां से क्या होगा यह हमारा सूत्र हो जाएगा गोले के बाहि बिंदु पर अचालक गोले के लिए बिद्दू छेत की तीब्रता ठीक है जब हमारा क्या है r जो है r से बड़ा है ने कि बाहि बिंदु पर तो बाहि बिंदु के लिए तो सूत्र हमें मिल गया इसी परकार हम लोग क्या करेंगा अगर प्रिष्ट पर निकालें तो गोले के प्रिष्ट पर क्या होगा देखिए दूसरा point अगर हम देखें समीकर्ण 3 में रखेंगे तो समीकर्ण 3 से क्या हो जाएगा आपका समीकर्ण 3 से यह मान रखी इसमें रो बटा एपसलान 0 होगा यह तो और r cube यह है और small r की जगाब क्या रखेंगे capital r का square हो जाएगा यह r square यह कड़ जाएगा बचेगा एक r बचेगा यहाँ से e का मान क्या हो जाएगा e बराबर आपको यहाँ से प्राप्त हो जाएगा rho बटा epsilon 0 into r बटा 3 यह आप लिख सकते हैं rho r बटा 3 epsilon 0 यह आपका सूत्र हो जाएगा इसके प्रिष्ट पर अचाला गोले के प्रिष्ट पर बिद्दू छेद की तीपता का सूत्र जो की एक नियत आंख है क्योंकि epsilon 0 नियत है rho का मान भी नियत है आपका आवेश का आयतन घनत्व है और r capital r भी नियत है तो यह मान आपको क्या मिल गया एक नियत मान प्राप्त हो गया अगला हमारा क्या है कि आंतरिक बिंदू पर अगर हम निकाले हमें हमें निकालना इस बार आंतरिक बिंदू पर इस मैंने फिर से चितर बना दिया है यह हमारा क्या था हमारा गोला था जिस पर आवेश पूरी जगह पे एक समान रूप से बितरित है वो क्या है हमारा Q आवेश है और R हमारा क्या है आवेश का आईतन गनत्तु है हर जगा एक समान रूप से आवेश बितरित है इसके बिंद उपर मैंने कोई बिंदू ले लिया P डेस आंतरिक बिंद उपर जो की Q डेस है तो इससे गुजरने वाला बिद्दूत फ्लक्स तो वही होगा जो हमने निकाला था Phi E बराबर ये तो होगा हमारा क्या कितना E into 4 pi R square क्योंकि दूरी वही है R दूरी पर निकालने तो 4 pi R square होगा ठीक है अब मैंने मान लिया कि इस पूरे बिद्दूत फ्लक्स कुल आवेस का एक बटा Epsilon 0 तो कुल आवेस इस पृष्ट पर कितना है Q डेस है तो इसलिए Q डेस बटा Epsilon 0 होगा है Q बटा Epsilon 0 नहीं होगा ये ध्यान देना ठीक है तो यहां से इन दोनों को बराबर करके हम लोग E निकाल सकते हैं इस बार हमारा E का सूत्र क्या बनेगा एक बटा 4 पाई Epsilon 0 इंटू Q डेस बटा R स्क्वाइर Q ना होगा Q डेस होगा ये समीकर्ण 4 होगा हमारा ठीक है अब यहां से Q डेस हमें Q के पदों में निकालना पड़ेगा क्योंकि Q हमें पता नहीं है ठीक है तो यह कैसे निकालेंगे वो निकालेंगे हम रो से क्योंकि हमें रो पता है रो क्या है रो तो दोनों के लिए समान होगा आवेश का आयतन गनत है जो हमारा पूरे आयतन में एक समान गनत है तो यहां पे होगा यहां पे होगा हर गोले के अंदर हर बिंदू पर रो कामान क्या होगा समान होगा अब इसका आयतन गहना तो इसका मतलब वही है ठीक है एक समान रूप से आवजशित है तो आयतन गहना तो रो हब जगा समान होगा तो यानि कि रो कामान जो यहां होगा वही यहां होगा इस बिंदू पर तो दोनों के लिए बराबर करते हैं तो रो बराबर क्या होता है हम जानते हैं Q बटा अगर बड़े वाले गोले के लिए निकालेंगे तो यह होगा Q बटा आयतन यानि 4 बटा 3 पाई इंटू R का Q ठीक है और यह बराबर होगा Q बटा झाल बटा 3 पाई गाले के लिए बटे आयतन 4 बटा 3 अब R का Q, इसमाल R का Q यह इन दोनों में संमंद होगा यहां से केप्टल Q स्माल Q में हमें संमंद मिल जाएगा 4 बटा 3 4 बटा 3 पाई गाड़ दीजिए यहाँ पे देखिए Q डैस बराबर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे हो जाएगा R का Q बटा capital R का Q into small Q ठीक है तो यहाँ से यह मान हम लोग क्या करेंगे इसमें रख देंगे तो Q डैस हमें मिल गया है यहाँ से ऐसा भी लिख सकते हैं आप Q into small r बटा capital R के घाते 3 यह मान हम लोग समीकान 4 में रखेंगे तो समीकान 4 से क्या हो जाएगा E बराबर हो जाएगा हमारा देखिए यह इसमें रखेंगे यह बराबर यहाँ से हो जाएगा 1 बटा 4 pi epsilon 0 into Q डैस Q डैस आपका Q into R का capital R के घाते 3 3 बटे R square ठीक है यहाँ से इसको हल करेंगे 1 R 3 R है यहाँ 2 R है 1 R कट जाएगा यहाँ पर उपर 1 R बचेगा यह हो जाएगा आपका 1 बटा 4 pi epsilon 0 यहाँ क्या बचेगा Q एक बचा और 1 R बचा और नीचे R के घाते 3 बच गया यह तो हमारा सूतरा गया लेकिन R का मान जब हम फिर से इसमें रखेंगे तो R के पदों में लिखना है चुकि R बराबर हमने R बराबर हमने निकाल रिया था क्या था? हमारा Q बराबर R के पदों में R into 4 बटा 3 pi r cube था यह मान हम इसमें रखेंगे और R के पदों में हम लोग इसका विद्दू छेत की तीबता का परिमान निकाल लेंगे आंतर इक बिंदू पर हो जाएगा 1 बटा 4 pi epsilon 0 into Q की जगा हो जाएगा R into 4 बटा 3 pi r cube into R बटे capital R के घाते 3 ठीक है? यह तो इससे कट गया पूरा 4 pi से 4 pi कट गया उपर क्या बचा? यहाँ पर बच जाएगा rho बटे epsilon 0 into यहाँ पर हो जाएगा R rho R, sorry, rho तो मैंने ले लिया है बटे 3, क्यों तीन आएगा rho एक दो बार हो गया, इसको एक बार कट कर दीजे तो यह हमारा क्या हो जाएगा? सूत्र हो जाएगा बिद्दू छेट की तीवता का कब? जब हमारा आंतरिक बिंदू पर हो कोई बिंदू ठीक है? उस गोले के अंदर हो कोई बिंदू तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि E जो हमारा क्या है? अनकुरमानुपाती है R के याने कि हमारा एक सरल रेखा में इसकी बिरिद्द्ध होगी ठीक है? क्योंकि हमारा ये पूरा नियतांक तीन नियतांक है ही ठीक है? ये पूरा हमारा क्या हो गया? जब R जो है चोटा है तो ये तीनों हमारे सूत्र हो जाएंगे इसके लिए ठीक, चाहे तो आप इसका graph भी देख सकते हैं, graph अगर बनाएंगे आप, graph हमारा कुछ इस प्रकार प्राप्त होगा, यहाँ पर देखिए, जब आपने देखा था, कि प्रिष्ट पर इसका क्या था, हमारा E जो है, R के अनकुरमानुपादी था, तो देखे, एक स आपके इसके बाहिए बिंदू पर हमारा बहरा बोली क्यानी परेवल होगा, ठीक है, तो यह आपका graph हो जाएगा, और उपर वो तीनों के सापके उत्तर हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक्ट से बार भी से लेकर नीट आई आई टी जेई वो एडवांस क लेवल तक, एक करोड से जादा चातरों का भरोज़ा, आज ही डाउनोट करें डाउट में डाप या वच्छाप करें अपने सारे डाउट आच चार्सो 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 पर